तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि Dassault एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों को फ़िलहाल दुनिया के सबसे पसंदीदा aircraft के रूप में देखा जा रहा है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के इतने फ़ेमस होने के कारण जहाँ पे एक तरफ़ कई सारे देशों के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है तो वहीं पे कई सारे अन्य देशों के द्वारा भी इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर अपना ऑर्डर प्लेस किया गया है। पर दोस्तों, दुनिया के सबसे अधिक पसंद किए जाने वाले इन एयरक्राफ्टों को लेकर Dassault एविएशन को एक बहुत बड़ा संकट का सामना करना पड़ रहा है, जो कि अगर दूर नहीं होता है तो इन एयरक्राफ्टों के लिए एक बहुत बुरा खबर होगा। हालाँकि दोस्तों, ये जो संकट है, इसका निवारण भी है और ये निवारण भारत के पास है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Dassault एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर Dassault एविएशन को एक backlog का सामना करना पड़ रहा है और ये जो संकट है, इसे केवल मात्र Dassault Reliance Aerospace Limited मतलब भारत में जो रिलायंस कंपनी और Dassault एविएशन की ज्वाइंट वेंचर है, वही दूर कर सकता है। दोस्तों, रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राफेल एयरक्राफ्टों को पूरा दुनिया में इतना अधिक पसंद किया जा रहा है कि फ़िलहाल Dassault एविएशन के पास इन एयरक्राफ्टों को लेकर करीब करीब दो सौ अट्ठाईस एयरक्राफ्टों का ऑर्डर है। और ये फ़िलहाल इतना अधिक ऑर्डर है कि Dassault एविएशन के जो करंट प्रोडक्शन फैसिलिटी है, उसके क्षमता के संपूर्ण बाहर है। वहीं पे दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि Dassault एविएशन का France में जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, उसका क्षमता करीबन सालाना चौबीस एयरक्राफ्टों का निर्माण करने का है। लेकिन कुछ कारणों के वजह से पिछले साल मतलब साल 2023 में यह दावा किया गया था कि उस साल कम से कम पंद्रह एयरक्राफ्टों का डिलीवरी Dassault एविएशन के द्वारा किया जाएगा। लेकिन दोस्तों, संपूर्ण साल में केवल मात्र तेरह ही एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जा सका। वहीं पे दोस्तों, अगर करंट ऑर्डर को देखा जाए तो रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि रिसेंटली Indonesia के तरफ़ से अठारह एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है, जबकि France के द्वारा बयालीस और संभावित भारत की तरफ़ से भी सत्ताईस एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया जाएगा। और इन सभी चीज़ों को अगर एक साथ जोड़ा जाता है तो साल 2026 से साल 2033 के दरमियान Dassault एविएशन को France, Indonesia, यूनाइटेड अरब अमीरात, Egypt जैसे देशों को मिला के कुल मिला के 174 एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जाना है, जबकि साल 2024 से साल 2026 के दरमियान भी कुछ एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जाना है और इसे मिलाने पर 228 से भी अधिक aircraft होता है। दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि करंट जो Dassault एविएशन के प्रोडक्शन फैसिलिटी है, उसे अगर और सख्त भी किया जाता है, तब भी सालाना छब्बीस एयरक्राफ्टों से अधिक Dassault एविएशन के द्वारा राफेल एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन करना संभव नहीं होगा। और दोस्तों, सालाना छब्बीस aircraft तब भी पॉसिबल हो सकता है जब भारत के जो रिलायंस कंपनी के साथ Dassault एविएशन की ज्वाइंट वेंचर है, उसके तरफ़ से इक्विपमेंटों का सप्लाई किया जाता है। तो हालाँकि दोस्तों, राफेल एयरक्राफ्टों के इस मेगा ऑर्डर को पूरा करने के लिए Dassault एविएशन का एक ऑल्टरनेटिव प्लान भी है और दोस्तों, ये प्लान भी भारत के थ्रू होकर ही गुजरता है और Dassault एविएशन असल में Dassault Reliance Aerospace Limited के साथ मिलकर भारत में ही एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन करना चाहता है। और दोस्तों, ये केवल मात्र तभी संभव हो पाएगा जब Indian Air force की तरफ़ से 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर टेंडर जारी किया जाता है और उसमें राफेल एयरक्राफ्टों को चुना जाता है। हालांकि Indian Air Force की तरफ से इस टेंडर में लगातार डिले किया जा रहा है, जिससे कि Dassault एविएशन का टेंशन भी बढ़ते जा रहा है। फिलहाल दोस्तों Dassault एविएशन इस प्लान में था कि अगर Indian Air Force Rafale aircraft को खरीदता है तो भारत में प्रोडक्शन फैसिलिटी में कम से कम सालाना और 24 एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जाएगा, जिससे कि कम से कम 50 aircraft तक तो सालाना आसानी से बन जाएगा, जिससे कि Indian Air Force के ऑर्डर को भी पूरा किया जा सकेगा और अन्य देशों का जो ऑर्डर है, मतलब 228 जो एयरक्राफ्टों का ऑर्डर है, उसे भी तय समय पे पूरा किया जा सकेगा। हालांकि दोस्तों हाल ही में यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी की तरफ से भी अपने एक बयान में बताया गया था कि राफेल एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन जल्द ही Nagpur में शुरू होगा, जो कि दर्शाता है कि Dassault Reliance Aerospace Limited में इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन शुरू किया जाएगा। और ये केवल मात्र इसलिए अटका हुआ है क्योंकि Indian Air Force की तरफ से अब तक इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑर्डर नहीं दिया गया है। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो भारत और France के बीच में लगातार बैकडोर में राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर बातचीत चल रहा है और France की तरफ से लगातार भारत के सामने राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर अपना ऑफरों को रखा जा रहा है। पर Indian Air Force 114 फाइटर एयरक्राफ्टों को असल में एक टेंडर प्रोसेस के अंतर्गत खरीदना चाहता है, जिसमें कि और भी कई सारे कंपनियों के एयरक्राफ्टों के द्वारा पार्टिसिपेशन किया जा रहा है और ऐसे में डायरेक्टली डील कर नहीं किया जा सकता और अगर ऐसा डील होता है तो कई सारे देशों के नाराजगी भारत को झेलना पड़ेगा। हालांकि अगर टेंडर प्रोसेस को रद्द करके डायरेक्टली डील किया जाता है तो इससे कोई मुश्किल नहीं है, पर मुझे नहीं लगता है कि टेंडर प्रोसेस यहाँ पे रद्द किया जाएगा। और ऊपर से अगर देखा जाए तो इन सभी एयरक्राफ्टों में राफेल एयरक्राफ्टों को ही अब तक सबसे पसंदीदा aircraft के रूप में देखा जा रहा है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि शायद Indian Air Force की तरफ से राफेल एयरक्राफ्टों को ही खरीदा जाए और ऐसे मौके पे दोनों ही देश के लिए विन विन सिचुएशन होगा, क्योंकि एक तरफ जहां पे भारत को मेक इन India इनिशिएटिव के अंतर्गत अपने ही शर्तों पे राफेल जैसे दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन aircraft मिलेगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर Dassault एविएशन को जो चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है उस चुनौतियों से भी छुटकारा मिलेगा और एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर France को और चिंता करने का जरूरत नहीं होगा। ऊपर से दोस्तों एशिया में भी Dassault एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों का जो मार्केट है वो लगातार बढ़ रहा है और इसे देखते हुए भी Dassault एविएशन भारत में एक ऐसा फैसिलिटीज चाहता है जहां पे कि एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग के अलावा एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस और ओवरऑल के काम को भी अंजाम दिया जा सके, जिससे कि Dassault एविएशन के ऊपर से जो प्रेशर है वो कम हो जाए। और इसके लिए राफेल एयरक्राफ्टों के हब भारत को बनाने को लेके भी Dassault एविएशन की तरफ से भारत के सामने ऑफर रखा जा चुका है। पर दोस्तों अब ये सब कुछ निर्भर करता है Indian Air Force के एक डिसीजन के ऊपर और वही डिसीजन का इंतजार Dassault एविएशन को है। एक तरफ दोस्तों जहां पे राफेल एयरक्राफ्टों को लेके जल्द ही हमें एक बहुत बड़ा खबर सुनने को आएगा, तो वहीं पे मल्टी रोल हेलीकॉप्टरों के प्रोग्राम को लेके भी एक बड़ा खबर सुनने को आ रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड फिलहाल ये फ्यूचर मल्टी रोल हेलीकॉप्टरों को एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस करने के लिए पार्टनरों का तलाश कर रहा है। अब दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि Hindustan Aeronautics Limited Indian Air Force और आर्मी के बेड़े से एम आई सेवनटीन जैसे पुराने सोवियत और रशियन हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस करने के लिए I M R मतलब इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर के प्रोजेक्ट के तहत आगे बढ़ रहा है और इसके एक डेक बेस्ड वेरिएंट मतलब डेक बेस्ड मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को भी तैयार किया जाएगा। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से इन हेलीकॉप्टरों के कई सारे क्रिटिकल और टेक्नोलॉजिकल एडवांस इक्विपमेंटों के डिजाइन, डेवलपमेंट और सप्लाई को लेकर कई सारे कंपनियों के सामने अपने प्रस्तावों को रखा गया है। मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अभी से ही इन हेलीकॉप्टरों के मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक सप्लाई चेन को तैयार करना चाहता है, जिसमें कि भारत के प्राइवेट सेक्टर कंपनी और अन्य संस्थाओं के द्वारा भी हाथ बढ़ाया जाए। अब दोस्तों यहाँ पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से जिस तरीके के हेलीकॉप्टरों को डेवलप किया जा रहा है वो असल में तेरह से सोलह टन कैटेगरी का हेलीकॉप्टर होगा और ये हैवी यूटिलिटी हेलीकॉप्टर के रूप में इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में इस्तेमाल होगा। और इन हेलीकॉप्टरों के लिए जिन फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी का development Hindustan aeronautics limited partnership के साथ करना चाहता है, उनमें सबसे पहले नाम आता है chemical and biological sensors. Basically दोस्तों इस तरीके का जो सेंसर है वो केमिकल और बायोलॉजिकल थ्रेट को आइडेंटिफाई करता है और डिटेक्ट करता है, जिससे कि हेलीकॉप्टर के ऊपर खतरा कम हो और हेलीकॉप्टर इस तरीके के खतरे को पहले से ही भनक के अपने रास्ते को बदल सके या अपने सुरक्षा को मजबूत कर सके। और दोस्तों इसके अलावा दूसरा जो इक्विपमेंट है वो है विंचमैन मिनिस्टिक या फिर कहे तो ऑटो हवा कैबिन स्टिक। दोस्तों ये जो इक्विपमेंट है ये असल में विंचिंग ऑपरेशन के दरमियान कंट्रोल प्रोवाइड करेगा, जबकि इसका इस्तेमाल हेलीकॉप्टरों के सर्च एंड रेस्क्यू मिशन और क्रिटिकल एवैक्यूएशन और अन्य मिशनों में किया जाएगा। इसके अलावा वेदर राडार एक ऐसा इक्विपमेंट है जो कि हेलीकॉप्टर के सेफ्टी को इंश्योर करता है, खास करके रियल टाइम वेदर इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करके हेलीकॉप्टरों के पायलट को पहले से ही सूचित करता है कि जिस क्षेत्र में हेलीकॉप्टर उड़ान भर रहा है उस क्षेत्र में आने वाले समय में किस तरीके का वेदर होगा। इसके अलावा एक न्यूक्लियर सेंसर का भी डेवलपमेंट किया जाएगा जो कि न्यूक्लियर थ्रेट को आइडेंटिफाई करेगा, मतलब कहीं पे न्यूक्लियर रेडिएशन है कि नहीं और उस रेडिएशन से हेलीकॉप्टर के ऊपर किस तरीके का असर पड़ सकता है उसे इन इक्विपमेंटों के द्वारा आइडेंटिफाई किया जाएगा। इसके अलावा बैटरीज का भी डेवलपमेंट किया जाएगा जो कि एक हाई परफॉर्मेंस बैटरी होगा जो एक्सटेंडेड रेंज और एंड्योरेंस के लिए होगा, ताकि हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाले इक्विपमेंट तक पावर सप्लाई किया जा सके। हालांकि दोस्तों ऐसे प्राइवेट कंपनियों के साथ मिलकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड पार्टनरशिप में इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मेजर और इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस इक्विपमेंटों का भी डेवलपमेंट करना चाहता है, जो कि दुश्मन के राडार कम्युनिकेशन सिग्नल्स को डिटेक्ट करने में, इवन सिचुएशनल अवेयरनेस और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर कैपेबिलिटी को वृद्धि करने में मदद करेगा। और इसके अलावा कॉकपिट मैनेजमेंट डिस्प्ले सिस्टम जैसे इक्विपमेंटों का भी डेवलपमेंट जॉइंटली किया जाएगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इस तरीके के जो इक्विपमेंट है वो असल में हेलीकॉप्टरों के कॉकपिट में पायलट को एडवांस इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल होगा, जिससे कि पायलट के सामने हेलीकॉप्टर रिलेटेड और आसपास के सभी चीजों का जो इन्फॉर्मेशन है वो एक ही जगह में आए। अब दोस्तों इस तरीके के जो हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट है इसमें France का भी एक प्रमुख भूमिका है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि France के कंपनी सैफरन हेलीकॉप्टर इंजन के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड असल में इन हेलीकॉप्टरों के लिए एक हाई परफॉर्मेंस इंजनों का डेवलपमेंट करना चाहता है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक दोनों देशों के बीच में एक एमओयू के ऊपर भी हस्ताक्षर हो चुका है और जल्द ही इन हेलीकॉप्टरों के इंजनों के प्रोडक्शन का काम भारत में शुरू होगा।
और दोस्तों, इससे पहले भी भारत के जो एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव और उसके वेपनाइज्ड वर्जन रुद्र है और लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर और लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर जैसे हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाले इंजनों के मामले में भी France की तरफ से भारत को बढ़ चढ़ के मदद किया गया है। और दोस्तों, इन्हीं कारणों की वजह से आज भारत हेलीकॉप्टर के मामलों में इतना अधिक आत्मनिर्भर हो सका है। और आशा किया जा रहा है कि ये जो मीडियम वेट कैटेगरी का हेलीकॉप्टर है, इसके डेवलपमेंट के बाद जो थोड़ा बहुत डिपेंडेंसी है वो भी दूर हो जाएगा और इंडियन आर्म फोर्सेस सभी तरीके के हेलीकॉप्टरों के मामले में संपूर्ण आत्मनिर्भर हो जाएगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि India और France के बीच में हेलीकॉप्टरों को लेके ये जो काम चल रहा है ये भारत को कितना हद तक मजबूत करेगा? कमेंट करके अपना राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।